वेलकम है आप सभी का स्टैटिक जीके में। Rajasthan police constable के कट ऑफ की आज ये आखिरी वीडियो है। 55 से ऊपर लगभग लगभग सभी डिस्ट्रिक्ट की कट ऑफ यहाँ पर गई है। जो 2 4 10 डिस्ट्रिक्ट बच गए हैं उसको हम इस वीडियो में कवर करेंगे, लेकिन हमने सभी डिस्ट्रिक्ट को कवर कर रखा है अपनी दो वीडियो में। यहाँ पर मैं आपको एक वीडियो का मैं एक स्क्रीनशॉट आपके दिखा रहा हूं जिससे मैं अंदाज़ा बता सकता हूं आपको। देखिए यहां पर 204 कमेंट आए हैं और इस कमेंट के बिहाफ पे कुछ अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि किस डिस्ट्रिक्ट की कितनी कट ऑफ गई है, ठीक है। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब मैं उन्हीं किसी कमेंट को लेकर के आपको बताने की कोशिश करता हूं, लेकिन वीडियो को यार सभी लोग लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करते हुए चलिएगा। सबसे पहला यहां पर कमेंट है विक्की विश्नोई का, 7 मिनट पहले बंदे ने कमेंट किया है, भीलवाड़ा 54.5 हुआ है नहीं हुआ, ठीक है। तो भाई इनका लगभग 54 नंबर था और भीलवाड़ा से नहीं हुआ, इसका मतलब ये हो गया है कि जो भीलवाड़ा की कट ऑफ है वो आपकी 57 प्लस गई है। इस चीज़ को आप नोटिस करके रखिएगा, ठीक है। आगे कॉमेंट की तरफ में बढ़ते हैं। लिखा हुआ है कि सर मेरा नागौर ओबीसी 53 था पर फिर भी नहीं हुआ। भाई इस बार नागौर की जो कट ऑफ है ना, मैं आपको बता दूं कि 60 के आसपास गई है नागौर की कट ऑफ, ध्यान रखिएगा। नागौर की जो कट ऑफ है वो 60 के आसपास यहां पर गई है। नेक्स्ट यहां पर कमेंट आया है मनीष चौधरी का कि सर राजसमंद से मेरा 65 पर भी नहीं हुआ। भाई इस, इस बार मैं आपको बता दूं कि एक डिस्ट्रिक्ट है कोटा ग्रामीण और एक हो गया राजसमंद, ये दो ऐसे डिस्ट्रिक्ट हैं। इस बार इतना अंदाजा नहीं था कि इतनी ज़्यादा कट ऑफ जाएगी। कोटा ग्रामीण की 63 प्लस कट ऑफ गई है और आप यहां पर देखो राजसमंद की मैं बात कर रहा हूं तो 65 पर भी नहीं हो रहा है। इसका मतलब कहीं ना कहीं 67 के आसपास कट ऑफ जा रही है राजसमंद की, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट हमारे कमेंट पे कि भाई भरतपुर से कितनी कट ऑफ गई है। भाई भरतपुर के बारे में आपको बता दूं कि 57 के आसपास कट ऑफ जा रही है, ठीक है। अजमेर की बात करते हैं, अजमेर में ई डब्ल्यू एस से देखो अजमेर का कट ऑफ की आपको अगर एक आइडिया बता दूं तो 45 नंबर जिस फीमेल कैटेगरी का है, जो बंदी लड़की है, वहां पर बता दूं आपको कि जिसका 45 नंबर है उसका सिलेक्शन यहां पर हो रहा है, ठीक है। फीमेल कैटेगरी की बात कर रहा हूं मैं। और अगर मेल जनरल कैटेगरी की बात कर रहा हूं तो 57 मार्क्स जिसके आ रहे हैं उसके सिलेक्शन हो रहे हैं अजमेर से, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक कमेंट यहाँ पर है, सर मेरे अजमेर कैटेगरी से जनरल से 52 मार्क्स पे हो गए। ये देखो फीमेल कैटेगरी पे इनका होगा जनरल कैटेगरी से, तो इनका सिलेक्शन होगा क्योंकि मैंने अभी आपको बताया था कि 45 नंबर कट ऑफ जा रहा है अजमेर का, ठीक है। इसी तरीके से बारन का है 50 नंबर एससी में नहीं हुआ, तो बारन की भी जो कट ऑफ है भाई वो 52 प्लस मार्क्स जा रही है एससी कैटेगरी की कट ऑफ, ठीक है। आगे बढ़ते हैं राजसमंद। देखो ये बहुत ही हॉट डिस्ट्रिक्ट है, तो जितने कमेंट आते हैं सबका नहीं होता है क्योंकि इतने मार्क्स कौन ही ला पाएगा यार। 60 मार्क्स बच्चे का है, देखो कितना ज़्यादा नंबर पाया बट फिर भी सिलेक्शन नहीं हो पाया, ठीक है। 51 धौलपुर की बात करते हैं, धौलपुर भी कट ऑफ यहाँ पर गई है, आपको बता दूं 57 प्लस मार्क्स गई है धौलपुर की कट ऑफ, तो इनका भी सिलेक्शन यहाँ पर नहीं हो पाया। आपके कितने मार्क्स हैं अगर आपको पता है, आपने जोड़ रखा है, आपके रिजल्ट सही आए हैं, तो कॉमेंट सेक्शन में सभी लोग ज़रूर बताइएगा, जिससे मैक्सिमम बच्चों का भी इससे फ़ायदा हो सके, उनको अंदाज़ा मिल सके कितना कट ऑफ मेरा गया है। देखो एक बच्चा है यहाँ पर जी के राकेश लत्ता के नाम से है कि सर मेरा आर ए बीकानेर से तिरपन जनरल से हुआ, मेरा नहीं हो पाया भाई। तिरपन नंबर बच्चे का था बीकानेर, बीकानेर के भी कटा बता दो, 59 मार्क्स गया है जनरल कैटेगरी की, ध्यान रखिएगा, और इनका सिलेक्शन यहाँ पर नहीं हो पाया, ठीक है। नेक्स्ट है कि पाली से बात कर लेते हैं तो 45 नंबर सिलेक्शन नहीं हुआ भाई, 45 नंबर तो वाकई काफ़ी कम है, तो सिलेक्शन नहीं हो सकता है। पाली की भी कट ऑफ यहाँ पर आपकी 53 प्लस गई है, ठीक है। बात कर लेते हैं भीलवाड़ा की एक बार, ओबीसी उनसठ नंबर 59 मार्क्स पे भीलवाड़ा पे नहीं हो पाया, 62 प्लस गई है भीलवाड़ा की जो कट ऑफ है, मैंने प्रीवियस वाली वीडियोस में आपको बता रखा था, ठीक है। देखिए वीडियो आपको भाई पसंद आ रही है तो सभी लोग प्लीज यार एक बार लाइक और सब्सक्राइब तो जरूर करिएगा चैनल को। राजसमंद यहाँ पर बार बार क्वेश्चन आते हैं राजसमंद, क्योंकि बच्चे इतना नंबर पा गए यार, 62, 63, 65 तक पाए हैं, लेकिन सिलेक्शन उनका नहीं हो पाया है। आपको बता दूं 67 प्लस जिसके मार्क्स आ रहे हैं राजसमंद से, उनके सिलेक्शन यहाँ पर श्योर हो रहे हैं, ठीक है। हनुमानगढ़ से बात कर लेते हैं, देखिए हनुमानगढ़ जो जनरल कैटेगरी है, हनुमानगढ़ से बात करते हैं और हनुमानगढ़ से जनरल कैटेगरी है, 58 मार्क्स आ रहे हैं, उनका सिलेक्शन यहाँ पर हो गया है, तो इसका मतलब 56 के आसपास जो है वो कट ऑफ गई है हनुमानगढ़ की, ठीक है। एक और डिस्ट्रिक्ट की बात कर लेते हैं, देखिए बीकानेर की बात कर लेते हैं कि सर 52 एसटी 10 बटालियन बीकानेर से पास हो गए हैं, तो यहाँ पर बीकानेर एसटी से हैं और बटालियन 10 बटालियन से थे, इनका सिलेक्शन यहाँ पर हो गया है। एक और डिस्ट्रिक्ट की बात कर लेते हैं, बहुत ही छोटा सा डिस्ट्रिक्ट है, यहाँ पर देखिए जोधपुर की बात कर लेते हैं, 45 नंबर एसटी कैटेगरी से फीमेल कैटेगरी का हो गया। मैंने अभी आपको ऊपर बताया था भाई 45 नंबर जिसका आ रहा है जोधपुर और अजमेर से सिलेक्शन हो रहा है फीमेल कैटेगरी का, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ मुझे डेटा मिले थे जो मैंने आपके साथ शेयर कर दिए हैं। आपके कितने मार्क्स हैं कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। कोई भी डाउट होता है, कुछ पूछना है तो कॉमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा, हर किसी के रिप्लाई करूंगा। पहली बार वीडियो पे विजिट किया है तो सब्सक्राइब करिएगा चैनल को, वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, ठीक है। शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ। Thank you so much watching this video. और एक बार सभी लोग अपने मार्क्स को कमेंट।